इधर हाई बटन और इंसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको कंप्लीट प्लेलिस मिल जाएगा इस सब्जेक्ट का येस वेलकम टू वीडियो नमबर जीरो येस इसको मैं लेक्चर नमबर जीरो कंसीडर कर रहा हूं वीकॉज ये एक इंट्रोड़क्टरी वीडियो रहा है ना यहां पर हम इंट्रोड़क्शन बताएंगे और वीडियो को स्टार्ट करने से परहला आपसे चोटा से रिक्रेश्ट है कि अगर आप तुम में चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या बात जब दिसको सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आज़ प्लेश को लाइक करें और अपने दोस्तों में इस सब्जेट के प्लेश्ट को शेयर करके अपना सपोर्ट दें ठीक है शुरू करते हैं थेयर्य अप मशीन के साथ ओके वाट इस थेयर्य अप मशीन्स यस इस ब्रांच अफ एंजिनेरि मशीन में जो भी पार्ट होते हैं उनके आपस का यहां पर लिखा हुआ है रिलेटिव मोशन उनके आपस का हना जो मोशन रहाएगा उसको हम क्या बोलते हैं रिलेटिव मोशन बोलेंगे तो उसके स्टडिय को हम क्या बोलते हैं आपर थेयर्य अप मशीन बोलते हैं and also the forces acts okay the forces which acts on them okay मफी से बाद statement पढ़ ले रहा हूँ that is theory of machines is that branch of engineering science which deals with the study of relative motion between the various parts of a machine and forces which acts on them okay yes अब यहां पर एक वर आया that is machine what is a machine machine आपको पता हो चाही क्या होता है yes machine a machine is a device which receives energy in some available form okay in some available form and utilizes it to do some other type of work yes machine क्या करता है it is a device okay which receives energy in some available form okay की क्या करेगा किसी form से वो क्या करेगा किसी other form से वो yes किसी other form में वो energy को receive करेगा और उस energy को utilize करेगा to do some other type of work ओके, yes थियोरीफ मशीन को जो है आप दो भाब में पढ़ते हो थियोरीफ मशीन जो engineering science का जो branch है उसमें आप इस subject को दो भाब में पढ़ते हो, पहला type कौन सा होता है yes, kinematics of machine ओके, और दूसरा पने क्या होता है dynamics of machine, है ना kinematics of machine is that branch of theory of machine kinematics of machine is that branch of theory of machine which deals with the relative motion between the various parts of machine okay, yes it is a branch of theory of machine which deals with the relative motion between the various parts of a machine yes, यहाँ पर हम क्या करेंगे yes, it deals with the relative motion okay, it deals with the relative motion between the various parts of a machine मशीन में जो भी वेरियस पार्ट होते हैं उनके आपास कर रिलेटिव मोशन होता है उसके सडी को हम क्या बोलते हैं आपी कानेमेटिस आप मशीन या फिर कानेटिक्स बट यहां पर ध्याना कि एक इंपॉर्टन्ट जो चीज है वो यह है विदाउट टेकिंग इंटो कंसिड अगर आप कानेमेटिस आप मशीन पड़ रहे होता हैं यहां पर लिखा विदाउट टेकिंग इंटो कंसिडरेशन दा फोसेस प्रदीटिसिंग दा मोशन शुर्टन्ट जो चल रहा है ना तो उसके पीछी जो फोसेस है उसको हम यहां पर कंसिडर नहीं करते हैं अगर आप कानेमेटिव सब मशीन पाड़ रहा थो, ओके, यहाँ पर लिखा, without taking into consideration the forces producing the motion, मैं फिर यह बार इसको पाड़ लेता हूँ, that is, कानेमेटिव सब मशीन is that branch of theory of machine which deals with the relative motion between the various parts of a machine, yes, without taking into consideration the forces producing the motion, yes, relative motion जो हो रहा है various parts of a machine में, हम वहाँ पे इस subject में क्या करते हैं, उसके पीछे के जो forces से उसको पर नहीं पर consider बेलकुल भी नहीं करेंगी, okay, but अगर हम पढ़ेंगे dynamics of machine, yes, dynamics of machine अगर आप पाड़ रहा हो, तो यह क्या है, it is that branch of theory of machines which deals with the forces, yes, it deals with the forces and their effect acting upon the machine parts in motion, तो kinematics और dynamics में difference क्या रहा है, यहाँ पर kinematics में, यहाँ पर जो relative motion है various parts of a machine में, उसको हम यहाँ पर deal करेंगे, but यहाँ पर जो उसके पीछी जो forces हैं, उसको अपन यहाँ पर consider नहीं करेंगे, but dynamics में forces को भी मुझे यहाँ पर consider करना है, इसलिए इसको मैं फिर से बाड़ पढ़ ले रहा हूँ, dynamics of a machine is that branch of theory of machines which deals with the forces and their effect while acting upon the machine parts in motion, okay, तो इस वीडियो में इतना ही है, अगले वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे chapter 1, जो कि आप मारा रहा हैगा simple mechanism पर, okay, let us go to that,